इसापू सन तेरा सो पंद्रा एक गौरवशाली दिहास का साक्षी विक्रांत का सामराज्य विक्रांत का सामराज्य के महराज हैं भारत के सबसे शक्तिशाली राजा महराजा विजय नारायन मरुत्पती जितना महान इनका सामराज्य था उतना ही विशाल उनका हरदै भी था एक और जहां प्रसार नीती से अपनी सीमाओं को विस्तृत किया वहीं दूसरी और अपने नागरिकों की खुशाली का पूरा ख्याल रखा इस सामराज्य की सीमाएं उत्तर से दक्षिन पूर्व से पश्चिम दूर दूर तक पहली थी और इसका शेय जाता है महराज के चहेते राज के मुख्य सेनापती राजनायक को बाज की नजर जीते की खुर्ती रणनीती के माहिर वीरों में वीर पराक्रमी राजनायक अकेले ही दस हजार की सेना को पराजित करने की शमता रखते थे राजनायक की दो कमजोरिया थी पहली औरत और दूसरी राजा बनने का सपना जिसके लिए वो कुछ भी कर सकते थे राजकुमारी रतना देवी को पाने के लिए पहले उसके प्रेमी और उसके बाद उसके भाई का वद किया उसके पश्चात सत्ता पाने की लालच में महराज को भी मार डाला और जब राजकुमारी रतना देवी ने उसके प्यार को ठुकरा दिया तो उसे भी मौत के खाट उतार दिया मरते समय राजकुमारी ने उसे ऐसा शाप दिया जिसकी वज़े से राजनायक की आत्मा हमेशा के लिए कैद होकर आज तक खोर उत्पीड़न का अनभाव कर रही है उस शाप से मुक्ति का रास्ता कुछ प्राजीन ताड़ बत्रियों में अंकित था राजनायक ने एक बाज की मदद से उसे चुराने की योजना बनाई और उसमें सफल भी हुआ इसकी मृत्यू हो चुकी है दैव कुमारी में कई आलोकिक शक्तियां मौजूद हैं मृत्य शरीर में फिर से प्राण फूंक सकती है वो नवकाली का पूर्णिमा का राज बताने वाली ताड़ पत्रियां गायब हैं कर दो हाथ हटा लो, ये क्रूर आंधियां इस पवित्र अगनी को कभी छू नहीं सकते वातावरण में ऐसा बदलाव आने वाले बुरे काल का संकित दे रहा है आज से आने वाली तीसरी पूर्णिमा नवकाली का पूर्णिमा है साथ सो वर्ष बीच चुके हैं लेकिन भव्यता का प्रतिक रहे चुका विकरान्त का सामराज आज भी वीरान है साथ सो वर्ष बाद भी अपने लोगों के बहायरक्त को मैं आज भी महसूस कर सकती हूँ अपने सामराज का नाश करने वाले का अस्तित्व मिटा दूँगी मैं साथ सो वर्ष आठ हजार चार सो पूर्णिमा है इस बंधन से मुक्त होने के लिए तडप रहा हूँ अब मुझे सिर्फाने वाली नवकाली का पूर्णिमा की प्रतीक्षा है इस श्राप से मुझे मुक्ती दिलवाएगा काश्मोरा कहीं उस दुष्ट राजनायक की आत्मा को श्राप से मुक्ती न मिल जाएए सोच के मेरा मन कहा पुटता है ग्यारा बार जन लेकर तपस्या की है उस दुष्ट का वद करने वाला बान बन चुकी हूँ मैं बान को चलाने के लिए कुशल धनुर्धर चाहिए देवी काश्मोरा कहा है तू काश्मोरा ये है श्री घंशाम दास का घर कुछ दिनों से यहां अजीब औ गरीब घटनाए घट रही थी किसी रुहानी ताकत ने इस परिवार का सुखचैन छीन लिया था इन्होंने कई तांत्री को और पीर बाबाओं की मदद भी पर इस मुश्किल से निजात नहीं मिल पाई आखिरकार किसी की राय पर घंशाम जी ने इस देश के ब्लैक मैजिक और तंत्र विद्या के सबसे बड़े चानकार काश्मोरा को बुलाया इस दुनिया में अगर कोई इनकी मदद कर सकता था एक शक्तिशाली शैतानी रूह को काबू में कर सकता था तो वो था काश्मोरा केले के बवित्रपत्ते को ले आओ स्वामी जी वो अ अगर्णा राँ पपकाा!! पपका stories पपकाा औा पाँ पवपकार बर दो बरीज का लो को उन्या वान वान। आहाँ बर स्थिय। झाहाँ! झाहाली भी बरेफले वाल दो झाहाँ! इंद वे उन्यारणा वाल आहाँ? कर दो प्याphon讲 dön ऩरे और किनला शाया है कर दो यह कर दें थी कार है कर दो拍 provoke terrified हुआ उङ हाओ हुआ है हुआ नह करें हांड़ उल्ट чистु झाल फ्रोको बोस्तित निख लो, इनिखत है वियेृ घ्रण दिर आपकी पतनी के किसी रिष्टेदार ने आप पर वुडू मैजिक किया है उस पुतले के जरीए आपके पीछे एक पापी आत्मा लगा दिये मैंने पुतला जडा दिया है अब आपको वो हानी नहीं पहुचा सकता उसे समुद्र में डुबोना है थोड़ी जान बाखी है उसे मैं समान दोगा स्वामी जी अब तो किसे कट नहीं है खुच जादू करके बुलाओगे तब भी तुमारे करीब में आईगी चलो जासूस बनके अपनी मंगेतर का पीछा कर रहा हूँ तू मेरी बॉन्ड गरी में दखल मत दे चलो बाई बाप रे यह रास्ता तो शम्शान गाट की तरफ जाता है मुझे तो लगता है कि इस ने अपने बॉइफ्रेंड को वहां पर बुलाया यह तो बैंक में जॉब करती है ना लगता है कोई लोन लेने वाला मर गया है पर फेक्ट हाई सर्व है क्या है आपके हाफ ब्रैंडी कॉटर्स की दो बॉटल लाई हूँ एक बनाओ लगता है ब्लैक में दारू बेचना इसका फुल टाइम जॉब है पानी है हाँ है ना मिंडरल बॉटर है यह क्या है रे पानी से क्या नहाने का है वो बोतल चाहिए जो कच्च से खुलती है और फिर फिससे आवाज आती है सोडा बोलते हैं उसको मैं जल्दी से सोड़े का पैसा दे चीन जा गंगू तली के यहां से उधार सोडा लेकिया काम बोल मैंने बताया था ना सर मुझे भूत देखना है पहले कभी भूत नहीं देखा क्या नहीं सर पुराने क्रश mü अधिन मिला वहां भूत की कमी है बसा नगर के शंचान में ला बरनव कहां पर आंत्रीख Took 심ंझे भी बहुत किये ठेंगita Dika अच्छों की बोलती बंद हो जाती है तुम पर मैं केस करूंगा है जाने लगी है अब तो खुश हो ना तुम्हें पता है लड़के के बाप में तुम्हें तांत्रिक कहा और अब वो सगाई तो ना चाहते हैं मुझपे एक भूतनी के बाप होने का लेबल लगा दिया जब तक अपनी थीसिस पूरी नहीं कर लेती मैं शादी नहीं करने वाली बिना परमिशन रिष्टा करेंगे तो यहीं होगा ना पहले भूत देखूंगी उसके बाद दूले को भूत का पता नहीं लेकिन लड़का प पूर तक ले जाना पड़ीगा हां हां मेटी अब यहीं सुनना बाकी था दमार ढूनने से अच्छा है कि मैं ट्रक के नीचे आके मर जाओ थैंक्स पापा थैंक्स पापा थैंक्स भगवान बिटा मेरा वो मतलब नहीं था तुम पहले शादी तो कर लो उसके बाद तुम चाहो तो तुम और तुम्हारा पती दोनों मिलके साथ में भूत ढूंड़ना और एक और तरीका भी है एक भूत बच्चे को जन देकर उस पर रिसर्च करना इस बहाने तुम्हारी थीसिस पाएगी मेरी बात मान काशमोरा नाम के तांतरिक से मिल वो आत्माओं के स्पेशलिस्ट है भूत भगाने से लेकर चुडैलों और पिशाचों को अपने वश में करने का कॉंट्रेक्ट लेते हैं फुल बुकिंग रहती है हर रात 11 बजे उनका एक लाइफ टीवी शो भी आ आपका स्वागेत है सर यह काशमोरा कैसा नाम है इसका मतलब समझाएंगे काशमोरा आत्मा का एक लोकल नाम है जो बहुत पावर्फुल है वो किसी भी आत्मा को अपने वश में कर सकते हैं जन्ब से गौड गिफ्ट मुझे हासल था इसलिए पिता ने काशमोरा नाम रखा ओके तो देखते हैं भूद प्रेट में जो विश्वास करते हैं वो लोग यहां बैठे हैं और जो इसे फ्रॉड समझते हैं वो लोग स्टूडियो में इस तरफ बैठे हैं तो आएए पहले इन से शुरुआत करते हैं आप में से यदि आत्मा को किसी ने भी देखा हो या उसके साथ इंटराक्ट किया हो तो बताइए सर कुछ दिनों से हमारे टेरस पर हर शानिवार सुबा साड़े साथ बजे एक कववा आकर बेसुरा रोता है सर कुछ दिनों तक तो मैंने ध्यान नहीं दिया फिर याद आया कि उसी जगहे पर मेरे दादा पेपर पढ़ा करते थे इसलिए हर शानिवार मैंने इस बात को अबजर्व करना शुरू किया सर एक न्यूस पेपर और एक पानी का गिलास मैं साड़े साथ बजे वहाँ पर रखने लगा वो कववा पानी पीकर चला जाता था तब हमें एहसास हुआ कि हमारे दादा स्वर्ग नहीं गए बलकि उन कववा टाइम देखना नहीं जानता था लेकिन दादा जी जानते था सर आम तोर पर देखा है कि आप जैसे धार्मिक और अध्यात्मिक लोग काले या भगवे रंग के कपड़े पहने हैं लेकिन आप तो यूनिफॉर्म सिर्फ पुलिस या आर्मी के लिए होती है ऐसे फ्रॉड या चोर किसी भी ड्रेस में लूट सकते हैं सर ये काश्मोरा अ कुतर्क से सत्य नहीं जुटलाया जा सकता हमारे सौर मंदल में नौग रहे हैं जिसकी खोच साइंटिस ने कुछ सौसाल पहले की लेकिन इस खोच से पहले क्या उनका अस्तित्व नहीं था साइंस के डिफाइंड किये एक्वेटर या ऑक्सिजन दिखाया सकते हैं यू आंसर में हमें ब्लेम करने से कुछ नहीं होगा फ्रॉड से संधे पैदा होता है पर जैनून को परखना एक बड़ी कला है हेलो फ्रॉड नहीं हो ये साबित कर सकते हो चलिए आत्माओं को बिलकुल ना मानने वाले दो लोगों को यहां बलाना चाहूंगा आचल डरते हैं कैसे मुझे दो टेबल की ज़रूरत पड़ेगी प्रोग्राम देखने वाले बच्चे और बुजर्ग प्लीज अपने टीवी स्विच आफ कर लें इस ड्रामे के लिए अब आत्मा में विश्वास करने वाले चार वॉलेंटियर्स प्लीज यहां आई तुम बेठो कहां रहें जाने दो मुझे भी देखने नहीं तुम में जाओ देखा वो चार और हम दो बहुत नाइनसाफी है दो लोग इनके हाथ पकड़ लिजिए और दो लोग इनके पैर क्या भाई मसाज देने वालो क्या है हेलो हमें चादर से क्यों दख दिया तुम्हारी भलाई के लिए यह क्या बख्वास है चादर नहीं चाहिए तुम लोग चीटिंग करोगा है हटाओ इसको जल्दी हो है अण जो दुझा हो मुझे कुछ प्रूफ नी करना है सर भूत होते हैं सर मैं तो इसकी वज़े से हां आ गया था अरे तो यह तो अर्य सच्बसक्षे एड़ा है आरे रुक का या रहा है अरे रुक आग रहे रुक यह सारे कैमरा उसकी बड़ी के सेंटर पर फोकस करो ठीक से फोकस करो ट से पूल अरी, मेरे तोट उखने करती है अरे अर्वाद बचा यह क्या करती है साहब, योज़ा करने हो चाहिए रिलाक्स, जो प्रहोंगे योज़ा पाओगे, में मां मां भी मांगता हूँ जो लोग मुझे में विश्वास नहीं करते हैं, आके चेक कर लें। और विश्वास करने वाले। सर, आप जो बोलो कि मैं कर दोगा। एट लिस्ट क्यामरमन। मुझे विश्वास हो गया, मुझे ठीक कर दो। मैंने काटा है, मैं ही जोड़ोगा। आपको लगरा होगा, ये वाकई में एक साधू भाबा है, तपस्मी है, या भूद भगाने वाला देश का तांतरिक नंबर बन है। जी नहीं, ये देश का फ्रॉड नंबर बन है। यंत्र तंत्र मंत्र से इनका को सो तक कोई लेना देना नहीं। अपने टीम के साथ मिलकर पहले घर में बुरी शक्तिया होने का एहसास करवाते हैं। कहीं साउंड या लाइट्स का इफेक्स देके डराते हैं। कहीं घर में कोई पुतले चुपा देते हैं। और फिर ये महाशय एक्सपर्ट तांत्रिक बनके उस पुतले को ही ढूण निकालते हैं। भूत को भगाने का दावा करते हैं। हाथ की सफाई दिखाने वाले सडक छाप जादुगर और इसमें सिर्फ एक ही अंतर। और वो अंतर है प्रेजंटेशन और मार्केटिंग स्किल्स का जो इस खोटे सिक्के को भी 400 BC के बाजार में चलाए रखता है और लोगों में भूत और प्रेत का डर बनाए रखता है। तो यही है वो धोंगी बाबाओं का बाब फ्राद नमबर वन काश्मोरा। अगर आपका ही तो इन्हें उठा दूँ इन्हें पता नहीं था कि आप यहां आने वाले हैं। एक मासूम बच्ची की तरह सो रहा है। स्वामी जी ने कहा है सोते हुए को जगाने से महापाप होता है। साब जी आप यहां। साब मुझे बुला लिया हुता तू मैं आजाता। स्वामी जी आपके बताया महुरत पर पहुंच गया था पर यहां पर कुत्ता जारा नींद में था। शुब समय निखल गया। इस समय कहा है। कुत्ते के बेड्रूम में हूँ। बेड्रूम दक्षन दिशा में है तो उत्तम होगा। अच्छा। दक्षन दिशा में कोई बेड्रूम है क्या। स्वामी जी, दक्षन दिशा के कमरे में ले आया। ओ राजेश मूल नक्चत्र में पैदा हुआ है। केतु कुंडली के तीसरे घर में बैठा है। आपका राहू छटे घर में विराजमान है। इस समझ लीजिए कि इस समय लोहे का इस्तिमाल करना बहुत आया सुब होगा। लोहा नहीं तो फिर कुछ वार करते हैं। तुम हिलाने वाला वफादार गुत्ता था तु। मालिक को भी काट खाया। विश्वास तोड़ने से बड़ा कोई बाप नहीं होता। कानों में इसकी सजा लिखी नहीं गई है। जानता है क्यों। ताकि उसका दंड हम अपने अनुसार तै कर सके। क्योंकि उसका आनंद ही कुछ अलग है। जले चले सब लाइन में आई है। जले चले सब लाइन में आई है। अड़म आप भी लाइन में है। जले जोड़ेगा इतर सब्जेक। अड़म इदर सब्जेक। अड़म इदर सब्जेक। यह क्या दादी। कुटों से सावधान के बजाए भूतों से सावधान क्यों लिखा है। जिस घर में जो चीज होगी। उसी से तो सावधान रहने को कहा जाएगा ना। कुछ भी बखवास सुना रही हो। यह बखवास नहीं है बेटा, इतिहास है। मेरे पती अगर गुस्से से देख भी लेते, तो बड़े बड़े भूत दुम दबा के भाग जाते। उन्हें देकर शेर का भूत भी चुहे का भूत बन जाता है। एक पार ऐसा हुआ, दो कुत्ते मर गए। उनकी आत्माओंने मेरे पती को काट लिया। उनकुत्तो की आत्माओं को ऐसा धुया, ऐसा नहीं चुड़ा कि भौक न भूल गए। आज तक घर की प्री में पहरेदारी कर रहे हैं। आगे जा। उनकी पूँच पर पाव मत रख देना हां। किसकी पूँच पर दादी। उन्हें डिस्टरब नहीं करोगी तो वो भी तुम्हें डिस्टरब नहीं करेंगे। दादी। बिना डरे प्यार से आगे बढ़ो। मैं हूँ ना। डाफी, सिट डाउन। आई सेट डाउन डाफी। डाफी डालिंग। रिलाक्स। देशी आत्मा से बात करने के लिए पाच हजार। और अंग्रेजी आत्मा के लिए दस हजार। मैं बैंक से आई हूँ। काशमुरा सर से मिलना है। तो ये बात है। डाफी, इनसे हाथ मिलाओ। कम आन। क्या बात हूँ, आज तो डरती है। क्या मा, अभी तक आपने खून नहीं पिलाया। देखो तो कितने भूखे हैं। पूजा में बिजी थी, इसलिए लेट हो गया। थोड़ी तेर भूख बरदाश नहीं कर सकते। बिगाड के रखा हुआ है। पिला दीजे। ममी इन्हें खुन पिला देगी। आप अंदर चलिए। ये फ्रेश खुन देखकर लाटब काने लगती है। इस जगह की खासियत क्या है। भक्त अंडे और दूद चड़ाते हैं। अंडों को नागदेव के बील में डालिये, वो भी बिना फोड़े। उंडी पर भीड मत लगाओ, आगे बढ़ते रहो। जितना दूद दान दोगे, खुस्बुदार चाय की तरह, जीवन में सम्रिध्धी की मेहक बढ़ेगी। भक्तों जैसे ही अंडा फोड़ोगे, जीवन की फूटी किस्मत सबर जाएगी, और उसकी जायकेदार पुर्जी बन जाएगी। मेरा कोई धरम नहीं है हूँ, मैं सर्व शक्ति संपन्न हूँ, मैं सर्व व्यापी स्वयम परमेश्वर हूँ। जीन के एडवांस पेमेंट आ गए हो, वो जरा धीरज रखें, आत्मा के ओन लाइन आते ही आपका भविस्स से पूछा जाएगा। सिरफ हुंडी के आगे हाथ जोडने से जीवन नहीं सुदरेगा। सुन रहे है मेडाम, तुमारे लिए वो सिरफ खुंडी है, मेरे लिए वो एक भूखे इंसान का मूँ है। इदर उदर क्या देख रही हो मेडाम। इसमें डाली हर एक कोडी किसी गरीब की जीवन में खुसिया ले आएगी। दो अनात बच्चों की इस्कूल की फीज ही डाल दो। अरे, दस अनात बच्चों की बूलना चाहिए था। अरी भरी रहो, यू काम। एक्स्क्यूज मी। जल्दी का काम सेतान का होता है बेटी। दुखियारी डोलर लेके आई है। मैं बैंक से आई हूँ पर। बैंक से आई हो। यू करम फर्स्ट, यू गो बेक टू यर कंट्रियों। कुछ पैसा वैसा लाई हो। उसके लिए नहीं, काश्मुरा सर ने बैंक अकाउंट खोला है। अकाउंट में पैसे डाल दिये। अभी तक तो नहीं, पासबोक, ATM, काड, चेक बुक, सब कुछ लेकर आई हूँ। उसका मैं क्या करूँगा, कैसे तो ऐसे है। सॉरी अंकिल, ये सब तो सिफ काश्मुरा सर को दिना है। खाली आकाउंट का थेपला बनाऊंगा क्या। उस डोलर वाली बुड़ी डोल को भी भगा दिया। रख किदर गई हूँ। सर्च, ये मेरी थीसिस के लिए है। जीजस कहा। तुम क्रिश्चन हो। मॉदर मेरी मेरी क्रिस्मस हो। जीजस नहीं सर, थीसिस। मतलब रीसर्च के लिए। मैं भूतों और आत्मा उपर रीसर्च कर रही हूँ। उनसे फेस टू फेस मिलना चाहती हूँ। अब तक जितने भी तांत्रिक मिले एक नंबर के पाखंडी निकले। आप जैसे स्वामी बनके बहुत भगानी का बिजनिस करते हैं। उन्हें तो चपलों से मारना चाहिए। शॉरी सर्, मुझे खलत मत समझना। मुझे जितने भी तांत्रिक मिले इस सब चोर निकले। मैंने अपनी थीसर्च को डॉप करने का भी सोचा लेकिन उसके बाद मैंने का शोव देखा। और मैंने सोचा है कि मैं उन्हें जॉइन करूँगी। अच्छत परकवों के लिए पिज्जा नहीं रखा। मैं भूल गई। देखा। दादाजी भूखे रह गए ने। मॉश्रूम पिज्जा का ओडर दे दू। केरलेस। तुम कुछ कह रही थी। मैं उन्हें बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करूँगी। मेरे ऐने का इसास नहीं होने दूँगी। एक कोन्य में बेचर बिना आवास किये अपने कैमरा से सब कुछ शूट करूगी। कैमरा से सुट करोगी। सिरफ इतना ही। टीवी चेनल में उन्हें बेचोगी नहीं जिस भी पवीत्र मंदिर में केमरा और इलेक्ट्रिक आर्थियों ने पर्वेश किया है भगवान वहां से लोकसभा के एमपी की तरह वोक आउट कर गये हों मैं ऐसा नहीं होने दूँगा मुझे मेरा भॉगवान बहुत प्यारा है यू में गो क्यामरा नहीं लाओंगी सर लेकिन अगर आपने अलाओ किया तो मैं अनाथों के लिए 20 लाक रुपे दान दे दूँगी क्या है कि अनाथों का नाम सुनकर मेरा दील पीघुलने लगता है एक लाक एडवांस दे दो सॉरी सर काशमोरा सर को जॉइन करने के बाद गई बैस पानी इकोन है चाला आजा आजा क्या मंगता है आपने हमारे बैंक में अकाउंट खोला था उसकी एटीम पास्बुक चेक सब कुछ लेकर रहा हूं हम अब निगल यह तुमारी चेली अउसिस्टेंट बनना चाहती है प्लीज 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 सर मैं प्रोफेसर देखता हूं फूट ले कॉल क्या पोर्सो भी आने की जरूरत नहीं है चलो चलो जाओ यहां से बेटे का फेसला फाइनल है गेट आउट गेट आउट गेट आउट गेट इन अ कल गेट इन अ रियल एस्टेट से जुड़े राजेश कुमार और उनकी फाइमली के संसनी खेज मर्डर का केस अब CBI को सौब दिया गया है जिससे मिनिस्टर बहुत परिशान है वो राजेश का केस CBI की पास्च लगया है उसे का फरक पड़ता है जब तक हमारा हाथ तुम्हारे सर पर है कोई तुम्हें हाथ नहीं लगा सकता इस CBI, FBI, सब राजनीतिक जीवन के छोटे मोटे विग नहें ससुर तुम चिंता ना करो राहू छटे घर में से चंदर पर त्रिष्टी डाल रहा है एक अल्पकाल ग्रहन है छोटी मोटी चिंता आएंगी अरे तुम्हारे जैसे देश के सेवव को पर ये छोटे मोटे इल्जाम तो लगते ही रहेंगे हमेशा भाई तुम बस कर्म करो और भाल की चिंता हम पर छो एक किल्लो को पाल रखें अपने आसपास अब तुम जाओ हमेला गुशंका ही है ओहो चलता हूं स्वामी जी खुश्रा हो काश्मोरा ने साइंस में टॉपर हुकर भी जोते शास्त्र और तंत्र में घहन खोच करके बहुत सी आत्माओं से उसे बात की हों पर वह ठस से मस्त अकाउंट टेस्स दे दीजे ओनलाइन ट्रांसफर कर दूगी तुम पर गर यहों का आसिरवाद बना रहे है खौल चार बज कर डीस मिनिट पर आ जाना काम हो जाएगा और आमला इसे मेरे अकाउंट का नंबर दे तो यह रख कम जमा करवा देगी 501 0000596 5721 IFSE 0024 कर दो यह बज़ा है हुआ एकड़े काय करती आपके पापा ने मुझे चार बजे आने के लिए कहा था लेकिन समझ में नहीं आया शाम के या सुभा के तो सेफटी के लिए मैं सुभा के चार बजे आ गई तेरे पास का डबल भेजा है यह थारे को बैंक दिखे जो सुभा सुभा डूटी बजाने आ गई किस ने बोला कि मैं आतमाओ को नही को नहीं देख सकता फिश लिए तो मैं आपको जॉइन करना चाहती हूं मेरी थीसिस पूरी करने में एक आप ही है जो मदद कर सकते हैं प्लीज सर थीसिस का टाइटल क्या है? आत्माई डराती क्यों है कल आजा थैंक यू वेरी मच सर ए जो प्लीज करने वाली है आत्माई और उनसे जुड़े फ्रॉड बिजनिस का शटर डाउन कैसी रही? इसकी पूरी फैमिली के डिने में फ्रॉडनेस है हर फेल की तरह इसमें भी फ्रॉड्स है उसके लिए हर तांत्रिक पर शक तो नहीं किया जा सकता न वो गलत होगा कुछ तो बात होगी उसमें जो उसके इतने सारे फॉलोवर्स है यह एक तरह का मास हिपनोटिजम है मेंटल कंडिशनी धिमाग में बस वहम डालना होता है याद है एक जादूकर ने कुछ मिनिट्स के लिए ताज महल को गायब कर दिया था पर वास्तव में वो वही था यानि आत्मा का कॉंसेप्ट एक छलावा है? अंदविश्वास है क्या? ये बात सच है या नहीं ये बहस का विशे बिलकुल नहीं है विशे ये है कि जो लोग कहते हैं कि वो भूतों से बात कर सकते हैं और उन्हें भगाना जानते हैं उन्हें एक्सपोस करना ही मेरी थीसिस है मुझे प्रूफ करना है ये एक फ्रॉड बिजनिस है मतलब काश्मूरा फ्रॉड है यही पता लगाना है ना अरे इसमें पता क्या लगाना वो तो कंफर्म चार सो बीस है मुझे बस एविडिन्स जूनना है बाइ कभी रू भगाते थे अब मच्छर भगा रहे हैं गोसा करने जैसा है ये काश्मूरा अरे बकरीज में तो हमसे मुफत की बिर्यानी उड़ाता था ये और अब हमारे ही खाने के वांदे हो गये हैं उसका कुछ हिलाज करना पड़ेगा यही हार रहा ना तो हम दोनों को पेड़ भरने के लिए दर-दर भटकना पड़ेगा बाइजान का आग देवता के बिल के नीचे अंडों का स्थाक माइन की बाद में खवर लेता लगता है यहां पे सब के सब बेगए रहता हैं जी औरे केम चो भाई मजा मा अपने बेटे को बुलाओ जी बेटे को कास्मूरा वह इस वकद ध्यान लगा रहा है पापा मोटर चला दो पानी खतम हो गया उसल खाने में ध्यान लगाना मिया जोगा माइने नहीं रखती दील में स्रद्धा होनी चाहिए बस बेवकूफ मत बताओ मिया अंडे और दूद कहां को जाते इस बात का हमको पूरा इल्म है वह अंडे नाग राज के पास जाते हैं दूद योग राज को सप् मिया लाफिंग बुद्धा की तरह हसना बंद करो जी बंडल बाज कहीं चाचा जान ऐसा लग रहा है कि सुबह सुबह बाजी गड़ी के अंदर बाल आ गया है तो ठीक है ना चाचा बेटा मेरी तब्यद दुरुस्त है आज भी मैं दस लोगां को एक साथ पचार सकता हूं मार रहें मिया और माफ करना हो जान बुचके नहीं किया जब से तुम लोगा आयो है मेरे कारोबार पे नजर लग गई जी मोटा भाई नजर उतारने का उपाय है एक बरगत के पेड़ पर कील गार दो धंदा फलने फूलने लगेगा बरगत के व्रिक्ष की तरह क्या बात ह मिया हाकीम को इलाज सिखा रहें चाजा जान बेजे में क्या चल रहा है उगल डालो बेटा आज तक का इस शेहर में सब लोगा बिना भेद भाव के अमन से रहते थे और मजब का कोई मसला नहीं था मिया तुम लोगा करने माइकल के पास जब से तुम लोगा आयो कोई भी म दोखा एक डरी नहीं करता है तुम ने तो अपनी गर्यद तो दीवारा पे टांग दिया और वहां देखो दूत नहीं चायमलट मिला रही नहीं मैं कियो घुसा हो रहे हों किसी दिन मैं आपको भी टीवी पर बुलाता हूं को मुं यही बातों तो सम्जा रहा है तुम टीवी पे एक्टिंग करके तांत्रिक लगते मिया और हमको तुम अपन सिखा देगा एक्टिंग तुम्हें इस उमर में तुम हमसे क्या एक्टिंग कराएंगे मिया तुम्हारी ऐसी हाथ सफाई और जादू के कबाल हमको थोड़ी आते यह सीखने के लिए दुबारा में हिस्सा चाहिए क्या तो मुझे तेरी भी कमाई से हिस्सा चाहिए अरे तेरे बाप की उमर का हूँ बेटा अरे मिया समझाओ इसको आग्या थोड़ देखो यहां का थानेदार मेरा बेनोई है अगर शिकायता की तो तुम लोग अंदर हो जाएंगे बाद में मत बोलना म सामने लाओंगा सुले कल पुलिस को लेकर आता महीं तुम्हारा धंदा चौपट करवा के तुम्हें जेल भिजवाता मर्दा की अलादे तो घर पिछ में ना भाक्तिजन पधार चुकिये अभी से कलेक्शन सरू कर लूंगा तो राद तक दो तीन लाग रुपे जमा कर लूंगा कास्मोरा वहाई जन पुलिस को ले आया पूरी पोट साथ में आया है जल्दी सब्सक्राइब और आ ना के बिल को किसी और के बिल में छूपा दो कास्मोरा कौन है वो मेरा इस घर से कोई लेना देना नहीं हो मैं साडिया बेचता हूं यह देखो मैंने सेम्पल पहना है दो अपया पाच फ्री है तुमारी बीविया कितनी है पिताजी आपने मेरा शॉल देखा और यह बड़ी सरारती बहत ची है कोलनी के हर आदमी को पित आज की बत्सकाला जादू नहीं करूगा साँ अंत्र मंत्र के नाम पे लोगों को उल्लू बनाता है पाइसे उगल वादा दो शुर्ग का समझता है तु अपने आपको बड़ा तांतरी चब जब देखो ता फ्रॉडगरी करता रहता है बुचे जल आपको साब अंदर बु कि एक साहिब किया रहे जो मैंने सुना वह सही है क्या सुना है अपने तो टीवी में प्रोग्राम करते बहुत हीट है तेरा टी-अरपी बोच्जबर्दस्त थे उनका शो है उनकी टी-आरपी है मेरा कुछ नहीं है ठीक है बाइट इस आगे सफाई करता है ना संबल जा गलत किसीने आपको मेरी यहाथ की सफ़ाइ नहीं है यह भगवान की देन है जहां आपकी वेवस फ्रीक्वेंसी वाइबरेशन्स आत्माहों से मैच कर जाते हैं और फिर आप उनसे बात कर पाते हैं आत्मा इस समय मैं पुली स्टेशन में हूँ ऐसी भी साफ से बात कर रहा हूँ काच गुड़ी ग्रावड़ी कुच का लेकिन साधारन मनुष्य यह सब नहीं समझ पाएगा सिर्फ आप जैसे इंटेलेक्चल लोगी समझ सकते हैं आत्माहों से बात करने का डिप्लोमा किसी उनिवसिटी नहीं है इसलिए सोचा की एक डिप्लोमा प्रोग्रम शुरू कर देना चाहिए मेरी पूरी फैमिली सेवा में लगी है सर अंहां है स्वाजाद में धूंधा है हो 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 है है हिरो है अचार विश्यसना है इस्टेशन के पास से गाड़ी चूरी हो गया है हम उसको ढूंद के देना प्लीज आपके गाड़ी थी डिपार्मेंट की गाड़ी है इसलिए तो फटी पड़ी है मेरी इधर की जितने गाड़ी चोरे उनको लाग के तोड़ा उनका काम नहीं है समझ लसका क्या सर पुलिस नेटवर्क जी पीएस ट्रैकिंग यह सब के होते भी अपनी गाड़ी ट्रेस ने कर पाए यकीन नहीं होता है आइसी बात नहीं है रे क्रैश वेलर प्लेन भी का मिलता है यह तो गाड़ी है दो दिन के बाद सी एम के साथ मेरा मीटिंग इज्जत निकल जाएगी पब्लिक के सामने कुछ करना बाबा यह कम पुली स्टेशन में नहीं हो पाएगा तो जागा बाता माई साब इंतजाम करूंगा इसमें आप क्या करेंगे काली देवी के मंदिर पर ध्यान लगा के डिरेक्ली मैं आत्मा उसे चाटिंग करूंगा आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए आप तो जानते हैं के पुली स्टेशन में क्या क्या होता है क्या आत्मा यहां नहीं आएगी तो फिर मेरे घर आजाई दो पहर तक पूजा करके शाम तक जवाब दूगो बैस का दूद और मुर्गी के अंडे लाना ना मत भूलिएगा का स्वामी जी सिर्फ अंडे लाओ या काजू चकली वगेरे दारू पीनी है जो चकना लाओ गे स्वामी जैसी बाते करते हैं आत्मा से मैं बात करूंगा बर दूद और अंडे नाक के बिल में चड़ा दें ओके स्वामी यह बात हम दोनों के पीच में रखना बात मुझ तक ह कि रहेगी बिल में जाने के बाद दूद बाहर नहीं चलकता सर अंडे की भुर्जी नहीं बनानी है इसे प्यार से गिराइए नागराज स्वामी डिनर में खुद खा लेंगे ठीक बार अब आपके अंडे मिल गई एक सीमा ने खा जहां दो भाशाओं का संगम होता है अरे पाप रहे पाकिस्तान बॉर्डर मतलब गाड़ी टेरेरिस्ट के पास उस जगे का नाम ता से शुरू होता है और दा पर खान बोली तो थाइलेंड चुप ता से शुरू आनी दा पर खतम होने वाली कोई जग नहीं है स्वावी कहीं है क्या कानाडा तो काड़ा बला ना ताड़ा ताड़ा जुम्री तलया से पांच सो किलो मीटर दूर फ्लाय ओवर के नीचे केसर या रंग के लुभावने रंग में रंगे एंटियार के पुतले के नीचे खड़ी है ए जल्दी मालूम कर हो साथ जा सब कुछ रेड़ी है तू फोन लगा गुद मॉनिंग सर साहिब मैं इंस्पेक्टर राज शीन दे बोलता है काड़ी बॉर्डर क्रॉस किया मा कुछ लोचा तो नहीं होएगा ना बॉर्डर मनुष्यों के लिए होता है आत्मा ना टोल भरती है और ना रोग टेक्स साहिब एक गाड़ी मिलिये उदर आपोड रहा है इसे कैसे बता चला इंसान तो क्या शैतान भी उसे नहीं चूपाएगा आप बॉलियो साहिब उसे हात लगाया तो हवा में उड़िया वो जो भी हो उससे कहो कि गाड़ी से दूर रहे साहिब जंदी आओ जंदी आओ साहिब काड़ी सेल्प स्टार्ट हो गई जरी माका सागी ना का तेरी मेरी माका सागी मारा माकी मारा तेरे ला माकारी आओ गाड़ी चल रहे है साहिब जय हो जय हो काड़ी आओ जय हो जय हो काश्मोरा बाबा की जय हो स्वामी मैंने आत्मा वाली बात पर यकिन नहीं है किया उस आत्मा ने गाड़ी जीदर से खोया था उदर ही पहुचाया देखो देखो मेरे व्यक्सिंग की एले रोंग्टे भी खड़े हो रहे है बाबा शांत हो जाओ एक्साइटमेंट हेल्थ के लिए हानिका रखे अभी तो भगवान में विश्वास हो गया आप जीदर खड़े होएंगे मंदीर उदर ही बना देऊंगा बाबा आशिर्वा दो बाबा अरे आप कि देंदा रहें बड़े बाबा आप जैसे बड़े ओफिसर संतों के पेर पे गिरे हम जैसे सवन्याइसियों को सोभा नहीं देता हो आप मेरे लिए उपर भगवान नीचे आप है मेरे कुआ आपका चरण में जगा दें दो थोड़ा सा बाबा दोना बाबा दोना रुकी एक सेकड़ क्या भाई जान आप इनकी इतनी बुराई कर रहे थे देखिये उधर खुद एसी पी सर उनके चरणों में गिरे हैं स्वामी ओ गाड़ी चोर का नाम बताओ ना मैं उसको दंड दूँगा आत्मा उन्हें दंड देंगी डूंट टास्क दिस कुईस्चन अगें अपने सीनियर को फॉलो करना मेरे ड्यूटी है काश्मुरा जी की जाए सीधे बिजनेस करने में जितनी अकल की जरुवत होती है उससे कहीं ज्यादा दिमाग लडाना पड़ता है दो नंबर के धंडे मौलवी साब की धंकी के बाद काश्मुरा ने आने वाले खत्रे को भाबते हुए एक सीनियर पुलिस आफिसर की गाड़ी रात को ही उडाली और अपनी टीम की मलत से वैसे ही दूसरी गाड़ी बना ले मैडम दोनों कास रेडी हैं डुपलिकेट को ताड़ा भेज देंगे और ओरिजिनल को पुलिस टेशन के पास छुपा के रखी और दूसरी कार ताड़ा क्रॉसिंग पर डुपलिकेट कार में करंड के जटके वाले गैजट्स फिट किये और एक ड्राइवर को छुपा के कार में बिठा दिया पुलिस के सामने कार अपने आप स्टार्ट होकर आखों से ओजल हो गई जबकि ओरिजिनल गाड़ी पहने से पुलिस टेशन पर खड़ी कर दी गई थी इस तरह काश्मोरा ने आफिसर के सामने खुद को महान तांतरिक साबित कर दिया आत्मा से चैटिंग करके काश्मोरा ने ना सिर्फ कार का लोकेशन बताया बलकि ओफिसर को यकीन भी दिला दिया कि एक आत्मा ने कार को ड्राइव करके उसे पुलिस टेशन तक पहुँचाया इस चमतकार को ओफिसर ने नमशकार किया बिस्नसमान राजिश और उनकी फामली के हत्यारी का अभी तक पता नहीं चल पाया है शक के घेरे में आई मिनिस्टर ने प्रेस से दूरी बनाई हुई है पुलिस अब तक इन्वेस्टिगेशन कर रही है इस सबसे बचने का उपाय है हमारी बात मानो और एक ठो हवन करवा लो ओ हवन के बाद तुम खुब माल कमाओगे कर ले हौन कर ले हाँ सर आप कहें तो दूसरा जोतिस अरेंज करें आपको बताय थे ना वो टीवी पर जादू तो सारे जोतिश फ्रॉड लगने लगे है चल बग क्या हुआ काश्मोरा स्वामी टीवी वाले है ना हमारे काश्मोरा स्वामी हाँ हो ही साइब काश्मोरा को अच्छी तरह जानता हूं एक दम रॉकिंगे एक बार आज माएंगे ना ग्यारंटी देता हूं कभी छोड़ेंगे नहीं उसको आप लगने प्रणी तरह नहीं प्रॉकिंगगे प्रॉकिंगे ना उसके उसके जाएंगे नहीं एक प्रॉकिंगे प्रॉकिंगे आप आपके दर्शन हो गए, में धन्य हो गए, सच में, लगता है काइनाहत का जर्रा जर्रा आपसे मिलवाने की साजिश में लगाता, स्वामी, आपके साथ एक सेल्फी ले सकता हूं क्या, फेस्बुक पर डालूँगा, लेलो, मैं क्या बोलो, गुरुजी, मेरे कंदे पर हाथ र माइल कीजी ना, बात कर, थोड़ा कोने में आओ ना, स्वामी, क्या है, स्वामी, इसको काई को दिमांट दे रहे हैं आप इतना, आप शेल्फी में विजी है, और मंत्री जी अपका वेट कर रहे है, शमा कीजीगा, इन्हें देखकर के मेरे होश खो गए, आप बताइए, क कुछ खास नहीं है, कुछ दिनों से घर के अंदर, घर के बाहर, माइंड में बहुत डिस्टर्बंस है, एक को सॉल्फ करों, तो दूसरी प्रब्लम पैदा हो जाती है, यकीन नहीं होता, स्वामी जी के रहते संकट समीप कैसे आ सकता है, मुझे माफ करें, मैं स्वामी जी क मैं स्वामी जी करें तोकु का ये ुचमी जी कर दो का व्या है, पुद लिएक जी I KACH कोई है यहां बहुत शक्ति शाली है आज बनानी नक्षत्र है कृतिका कब आएगा बदुवार को उस्तुष्ट को बाहर निकालो दो दिन के बाद उसे बाहर निकाल पाऊगो कि दू दिन के बाद आत्मा को भगाएगा उसके लिए पहले उसे एक नकली भूत पैदा करना होगा तू रातों तक उल्लू की तरह आँक खोले रखना है फिर देखते हैं उससरा हमरी जगह काई से लेता है हमारे अनुभवी जोतिश महराज जानते थे कि काश्मोरा जैसे फ्राड तांतरी कौन-कौन से पैतरे आजमा सकता था या तो काश्मोरा 3D स्पेशल इफेक्ट से भूत क्रेट करने की कोशिश करता या फिर चुक्के से ब्लैक मैजिक वाला पुतला घर या गार्डन के किसी कोने में छुपा के रखता अपने दोनों असिस्टेंट्स को चेंस, पॉंड और करमचन बना के घर की जासुसी करवाने लगे मगर अफसोस दिन रात उल्लू की तरह जाक के भी जोतिश महराज काश्मोरा के खिलाब सबूत नहीं जुटा पाए वो इस बात से एकदम बेखबर थे कि काश्मोरा घर के अंदर नहीं, बलकि घर के बाहर कुछ करने वाला था वो स्वयम जोतिश महराज को अपने चक्कर में फसा के उसे घंचकर बनाने की फिराक में था अब तो जोतिश महराज को भी लगने लगा कि शायद काश्मोरा सच में भूत भगाने की विद्या जानता है भगा पाएगा यह भूत को भूत नहीं का, हमको तो लागत नहीं है आजा भूत जे आजया । हम्म्म यह, हम्म्म हम्म्म हम्म हम्म एप जैसा घूम रहा है गूत का वाइफे कनेक्शन ढूँड़ रहा है का आत्मा जैसे खुदी करनेक्श हो जाइग हम्म्म सुलेवान सेट हाव यू वाट्स अन्यूज हाव हूव वहर ओक ओक शूल वाट शूल ये भूतनी का किस्से बात कर रहा है स्वामी जी कोनु अंग्रेज आत्मा लागत है यू मीन त्रिशूल वो जो एक चक्र में कायद है ये तो अनर्थ है डीदेल पूछो अच्छा गाड़ी गाड़ी आपकी मरसडीज की बात कर रहा है आँ गाड़ी एक बड़ी गाड़ी उतनी वाले ने गाड़ी में को जोल किया है हम उनलो के बच्छों का पता कही ने चला आँ आँ काम हो गया सफेद मरसडीज है गाड़ी का नमबर है तीन बर पाँच सारी बेंस के नमबर ट्रिपल फाइव है रजिस्ट्रेशन के लिए कोई और नमबर नहीं मिला क्या वो स्वामी के बजाये इस स्वामी को फशा दिया सारी फिर से बोलो पूरी डिटेर्स नहीं सुन्पा कान मता क्लीव थी तीन ट्वेंटी यानी तिरुवलर यह नहीं होगा तीन एलेवन यानी तंबरम चैंसल जरूर यह होगा गदे गई के अकडबकड करना पड़ेगा मुझे मामी जी अबे गेस करने का टाइम तो दो तूर रहा है सासुर फूर हो गया काश्मुरा सोच ले या फिर नया धंदा ढूंद ले okay no problem I will manage मैंने तेरी गलती माफ की जितना यादे उतना बतादे confident है hey food is क्यो खा रहा है बता वेरे कान कुले हुए क्या कर रहा है बोल आरे बोल सुन रहा है बोल आरे बोल सुन रहा है बोल देख तू बता रहा है नहीं मैं तेरी पास हूँ गया on.. sir Swami ji guard check check it चल्दी अगर खलत निकलाना तो बिर देख लेना अगर ये कार नहीं निकली ना तो का श मोरा तेरा धन्दा बंद हो जायेगा अगर नहीं मिलाना तो शमज जाना समझ गया सर गाड़ी में कुछ मिला है ओम्रीम्प्रीम्चामुड़ा विचिनमाँ स्वाह शट पर जाकर इसे जलाना और चौपाटी जाकर विसरजन करना लेगे जा लेगे जा ये स्वामी के कार में कैसे बिना जड के पेड नहीं बचता स्वामी इस घर की जड़ है इसी लिए इनकी कार को चुना तो ये स्वामी जी को पता क्यों नहीं चला उम्र के साथ बाल का रंगी नहीं उड़ता सर के अंदर की हार्ट डिस्क भी क्रैश हो जाती है जो रिपैर नहीं होती स्वामी जी वो तो आप से फास निकला रिटार्मेंट ले लीजिए हलो सर वकील बाद कर रहा हूं मुबारको और राजेश मडर केस आप जीत गए हैं मुफ्थ मुफ मुख्ष दिल्वाइब काशमुरा स्वामी हजार भूतों को मोख्ष दिल्वा रहे हैं गिनीज बुक का रिकार्ड बनेगा सर किसी सेफ जगह चल कर यूटूब पर लाइब देखे का इस वक्त हम नहीं जाएंगे पहले भूच जाएगा उसके बाद हम जाएंगे पबली सिरी पाने का यह अच्छा म प्रमोट किया है ऐसा ही नूज होगा गिनिस बुग में काश्परा की फोटो चबेगी उसमें मेरी फोटो भी होनी चाहिए चपवाई देंगे अरे देखो ठीक से टेंट लगाओ एक हजार आत्माय आने वाली हैं उन्हें धूप नहीं लगनी चाहिए सवाल के मैं गुंटूर जिलपति राओ हूँ अच्छी बात आड़ा के संभीप मेरा एक बंगला है वो मंदिर के पास वाली दुगान वहां तेरा आत्माय रहती है तेरा मेरा क्यों तेरा यानि नंबर वाला तेरा दर्जन अंडों से एक ज्यादा वाला तेरा काश्मुरा स्वामी आप वहां आ जाते हैं वो क्या है स्वामी जी कि समय की बहुत किल्लत है गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के लिए मुझे हजार आत्माओं को उपर सब के सब फ्रॉड है कोई एक भी आत्मा नहीं निकाल पाया अगर आपके चरण पड़ जाते तो पैसों की कोई कमी नहीं है जितने चाहेंगे बेजाए आप इतना जीद कर रहे हो तो ये तो इसका बंगला भी हड़प लेंगे अपना आडर्स मेल कर दीजेगा मैं मुझे भी उस बंगले में जाना है असंभव हाँ बोलिये निता जी क्या आईए रोज एक नई मुसीबत खड़ी कर देते हो मुश्किल से तुम्हें राजेश मंदर के से बहार निकाला और तुमने एक नए ड्रामा शुरू कर दिया ओपोजिशन लीडर सुरेश कुमार और तुम्हारे बीच क्या चल राजकल क्यों रहा है तो वो तुम्हारे घर इंकम टैस की रेड क्यों करा रहा है क्या रेड घर के अंदर कुछ रखा तो नहीं हमारे घोटालों के सुबूत कहीं दोर छुपा के रखे हैं ना सारे सुबूत झालों करना सारे बीच रखे हैं लाजकल का राजकल को सुबूत नहीं सुबूत स्वामी जी बाहर मिनिस्टर साब के आदमी आये हैं आशिर्वात चाहिए जी बेच दो आओ क्या वात है हमरे सहाब एक लैंड की डिलिंग के लिए जा रहे हैं एगरी कल्चर लैंड है क्या उसके लिए उसके लिए उन्हें कोई पाट पूजा करवानी है हम लैंड की डिलिंग के पेपर आश्रम में रखने के लिए लाया हूं एक बार बड़े साहब भूमी पूजन कर लें उसके बाद हमी बैक्स ले जाएंगे उन डोकुमेंट्स के बेक को पीछे कोप्चे में ले जाओ मैं भी पूचता हूं हाँ जा बच्चा अंदर लिया हू अंदर आजो यहां रखवा दो इनकी पूजा करने के बाद मैं इन सब बैक्स को लोकर में रखवा दूगा कहो तो उसकी डूप्टिकेट्चा भी तुम्हें दे दूँ ओकी कोई जरुत नहीं बैक्स संभाल के रखिएगा तो ठीक है चलते हैं स्वाना जी गजब हो गया काश्मोरा ढूंगी निकला उस पर भरोस्टा मत करना अधार अधार जल्पति ने तो कहा कि बंगला है यह तो किसी महल से कम नहीं है एक केस के लिए CCTV फूटेज चेक कर रहा था 20 तारीक को घर में एक ब्लैक मैजिक का गुड़ा मिला उसको 17 को किसी न उस घर में रखा था रखने वाले उसके चेले ही थे पूरा प्वाड है कुछ देर पहले ही सब कुछ दिया है डायमंड्स था गोल्ड था क्याश था गोटालों के सारे रिकॉर्ट्स थे सब मिला के 500 करोर होंगे आयला सब कुछ दे दिया है कल तक तो तो उसे भगवान बता रहा था और एक दिन बाद तो उसे फ्रॉड बता रहा है शाना समझता है क्या है काश्मुरा को बैग मत देना वापस आजाओ अरे हम तो बैग रगती हैं का हुआ कोई भी बहाना बना के वापस ले किया सारे बैग और नहीं तो क्या साहाव यह ताला लगा है इतनी चल्दी भाग गया क्या देखकर तो यही लग रहा है कि अधिया भाइया टैंक फूल कर दो बगवान तेरा बला करें आपनों दो जरह यह के स्वामी जी कर लीजेए फर बैलेंस कमेंद्ध डिजेल भरना अहां भरता हूँ कास्मोर अब बापा बोल रहा हूँ यह जो मिनिस्टर अपने पास आया था ने यह कोई सिंपल नहीं है बहुत बड़ा जोल है पुजा के लिए वो लेंड के पेपर्स बैग में भर के लाया था ने बड़े सुन्दर थे मुझ से रा नहीं गया तो मैंने अनको को ciqoeli के देखा जैसीएमिया मालूम क्या मिला क्या मिला ही रे जावारा टीकडा के खोल मिला के चाहां करोड के उपर होगा चाहीं बिदून सब कालबा बेका रद्दी भी ठी ती ठीए पुले गर्मेन केया होगे साब को समीट के रप्पू कर अब संगा पापो अब भी हाइवे पे हैं धाबा में लॉंच करके यहां से सीधे तुम्हारे मामा के बेंगलोर वाले आसरम जा रहे हैं तुम दिरेक्टी वही आना प्लेन की ताथकल टिकेट निकलवाके सब लोग बैंकोक जाएंगे और मसाज कराएंगे बोर हो चुके थे इस देश क के लोग हम पर आसानी से विश्वास कर लेते हैं फोरेनर्स को चिट करना चेलेंजिंग रहेगा पपो एक बात बोलू आज बुझे बहुत फखर हो रहा तेरा बेटा होने पर अपना ख्याल रखना और पैसों का भी साहे ब्याग अभी घर के अंदर ही होएगी दरवाजा तोड़के निकाल लेते हैं कोई फाइदा नहीं बैग्स बैंगलोर हाइवे पर हैं कुछ भी मत बखो तुम मैंने बैग्स में GPS ट्रैकिंग सिस्टम फिक्स कर दिया है जो हमें बैग्स के लोकेशन बता देता है काम दूरा है छोड़के मत जाओ तुम कोना यहां पर तो कोई नहीं रहता है किसने कहा मैं रहता हूँ ना अब सुनो खर पर एक ज़रूरी काम निकला है पिस्री जाना पड़ेगा आँ अगल क्या कर रहे है अगल मेरा बैक या था है अगल चोड़ अगश्ल क्या कर रहे है अरे अंकल चोड़ मुझे अगल चोड़ कार लेके जारा थो आपकार, आपकार, अलो, दर्वाजा खोलो, अरे उस बुर्धे की कोई मदद को रहो दर्वाजा को खोलने में, अलो, अंकल जी, दर्वाजा नहीं खोला दो तुम पर भूच छोड़ दूगा, शाप देदूगा, इतने बड़े दर्वाजा को बाहर से लोग कर दिया, मेरी टेकनीक मुझ पर ही आजमा रहा है, लो चुमबक, बच्पन से करता हा रहा हूँ ये, कोई नई ट्रीक आजमा हो मेरे साथ, ओके, तो कोई मेंबोर्ट से खेल रहा है, लेकिन ठीक से नहीं कर रहा है, उसे तो मैं एक ही दिन में जॉब से निकाल दिया था, मेंबोर्ट पर तो कोई फास्ट आदमी चाहिए, इसे कहते है स्पीड, या तो सजुना ऐसा लग रहा है, कोई बच्चा होना फॉन आफ कर इस तरह कोई खाट दरेगा, सुना बटा, अपने काम में डीटेलिंग और टाइमिंग सब से इंपॉर्ट है, लेट, लेट पासिंग दे रहा है, इस फील्ड का होके पासिंग नहीं जानता, पावर कट होने पर, अगर लेफ्ट की तरफ मोड़ो तो, इतने ही जल्दी सीख तु इतना बुरा भी नहीं है, ये बंदा तेरा धन्दा टेग ओवर कर लेगा, प्रदा, शेफ के बाद आगे मुझे मिलना, बड़े भाई, मुझे ये डेमो देने की क्या ज़रूरत है, मैं को क्लाइट थोड़ी हूँ, अरे सेम धन्दा है अपना, मैं कैसे टरूँगा, लगता है तुमने तांत्रिक समराश्री काश मोरा का नाम नहीं सुना है, अभी पता चल जाएगा, यहां के मिनिस्टर और एसीपी को जानते हो, लाउट स्पीकर रॉन है, सनो, सिग्नल जैमर भी फिट किया हुआ है, बहुत बड़ी है, यह बात हुई न, बस थोड़ा सा लेट है, मेरे एंट्री मारते ही है, जूमर गिर जाना चाहिए था, सॉलिट साउंड एफेक्ट देता है, एक सेकेंड के अंदर नीचे यहां मूँ के पास आना चाहिए था, हार्ट बीट रुख जानी चाहिए, देख भाई, लाइन सही पकड़िये तुने, लेकिन आजमा घलत आदमी पर आए तु, फिर से खलती कर रहा है, जूमर नीचे आ यह को स्पेशल एफेक्टी होता है, यह ममे, यह सराजर चीटिंग है, मुझे उच्छा इसे डर लगता है, रसी बिरी बादी है, बिनना सपोर्ट के किर जाओंगा, हट्टी पसली चूँ जाएगी, अभे सुनना है, जिस्तने प्यार से उटा है, वेसे ही नीचे रगना, यह मंझे उच्छां, यह सर्केश का जोकार दमझाएगे, यह सब लोगों को तरहने के लिए होता है, उन्हें जान भाने के लिए नहीं, मेरे पुप हाण पेशेंट है, मैं दिल का मरीज, प्लीज नीचे उतार दो, अः, मम्मी, मम्मी, मरीज नीचे उतार दो, खन्यवाद, ऐसे एफेक्स तो मेरे पास भी नहीं है, मैं फुर्सत में सीखने आउगा तुम तो मेरे भी गुरू निकले, सल्यूट है, अब दर्वाजा खोल दू, मैं घर चाला जाओं, यह तो कुट्टा दिखा ही दे रहा है, भाई, इसे रेबीज का इंजेक्शन तो दिया है ना, यह तो कुट्टा नहीं, तंदूरी कुट्टा है, और कितने स्पेशल इफेक्स पाकी है, इसका नापको बता, टॉमी है या जॉनी, या पर सुईटी या पिंगी, मुझे अपना टिनर सा बज रहा है, बजाओ इसे, बजाओ, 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 बजाओ इसे, अब सा दूरी कुट्टा बजाओ, पांसो करोर लूटने के बाद ससुरा आशिरवात दे रहा है, मेरे हाथ कंट्रोल में नहीं है, किसी ने लॉक कर दिया है, मैं तुम्हें नहीं घुमा रहा है, कोई भूद मुझे घुमा रहा है, मैंने नहीं क्या, मैंने कुछी क्या, मुझे को रमोटे चला रहा है, ठोला हरा है, राए, ठोलमी पर हादृत ं चिपत है, चाए, ठोख हाँ.. प commerce है रूडनुद, जाए जाए जाए, कहा ना हाथ कंट्रोल में नहीं है, हुवदा है किया, अरे बात सावाइ में नियारी क्या अरे कोई कंट्रूर करो आप तो यगीन आगया ना स्पाइडर मैन की आत्मा घुज गई है मुझ में अब उसका बाप नीचे उतारेगा मुझे तुह खड़े खड़े उसका मुझा ताक रहे हो उसका नीचे लाओ बाया जल्दी उतारो तो तुमारा ही फाइदा है उतारो उतारो यहां से उतारती बैक्स लेंगे बॉडी छिपकरी के तरहेगे उतारो यह थे लिए यह हवा में किसे डभूण रहे हो जल्दी यहां से कल्टी माहने के आजो आजो तू हाथ पकड़ने इसको मारता हूँ कि गए सूपरमेन बन गया का उपर कैसे गया अरा मुझे भी नहीं पता तो नीचे आ आरा हूँ काश्मोरा स्वामी हम का मापी दे दो स्वामी हम तो का पैचात नहीं पड़े अरा ने कशी हो गई स्वामी काश्मोरा अरा ना हाँ जोटा हूँ जोगा जमीन के नीचे छेखो पड़िया बारा हाथ रुको रुको मैं कुछ करता हूँ स्वामी तुम्हारी तक्दीर अच्छी है देखो मुझे क्या मिल गया जल्दी से पकड़ों से सब लोग इसे अच्छी तरह पकड़ों और मिनिस्टर को बता रहा कि मैंने बचा है स्वामी हमारे बच्गर स्वामी स्वामी हमें बाहर भी कालो स्वामी इकलियां से कासू बेटा कासू बापो कहा है आप अर्या कार में बेठा हूँ अरे पर कार कहा पाक है यह पेड के ऊपर पार्क है अब इतनी देर से हवा में तेर रहा था एक बार भी नजर नहीं पड़ी बाप रहा रह बापो वहां कैसे पहुच गए और पैसे का बैक्स आपके पास है ना अर्या कदेडा हम सब की जिन्दबी लोटक रही है और तुझे बेक्स की पढ़ी है बेसरब पहले हमें उतारने का तरीका सोच पापो पैसे का बैक फैक दो उसे तो सेफ कर लेता हूँ अर्या दोक्यबाजी में तु मेरा भी बाप है उतारने के बादी मेक्स की सकल दिखाऊंगा कद्योस कहीं अर्या सथ्यानाश बेटा काशू बापो यह सब कुछ ने मिनिस्टर का किया धरा है उसके स्वामी का टोटका होगा यह गामून का नहीं हो सकता उस जल्पती ने बताया था यहां आत्माओं का वास है कैसी बाती कर रहा है मेरे आने का तो लॉजिक बनता है पर आप लोग यहां कैसे पहुच गए हरे हमारा यहां आने का पिला नहीं था नकली आत्माओं को भगाने का और खुद बस गये चल भाग चल रिक्स मत ले चल चल जल्दी चल दादी चल जल्दी इस तरफ रूपना मत पीछे माँ जल्दी घरो आजाओ इस तरफ पापा इस तरह ममय भागते रहो अगे भड़ते रो सवरकैज भागते रहो अगे भड़ते रहो अग sits को मात का के अगे भड़ते रू matrix अगे भड़ा मज़ो कर दाद हे तरवादा ब़्ला ममम कि लोटा है ताम्बे का सही का भाया बने बने तू क्या यही वह भूत है मैं भूत कुनी भाया यह तो फिर भूत डों में क्यों बात कर रहा है मारे उल्टे पेर चेक कर रहे हो मतलब हां मारी खब्सूर्ती ऐसी है भाया मारी फोटो घर पे लगालो तो नचर नहीं लगती ऑच्छी बात है तुझे नजर लग गई हमारी तरह तुभी मस गया है यहा शाट सो शाल पुराणों महल है किसी रत्रना देवी नाम की राज कुमारी के लिए बनवायो गियो एक दिन हाग लगने से घणों बड़ों हिस्सो जलगी ओ जल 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 इतना चिपक्यों रहो भायों डर गया हो क्या अहां भाया थोड़ी सी प्लीस कंटि हुसाग में सिर्फ ये इमारत ही नहीं जली बल्कि यहां रहने वाले कई नोकर चाकर पालतो जानवर और राज परिवार के लोग जिंदा जल गए सुना है कि पिछले साथ सो सालों से उनकी आत्मा यहीं बठक रही है विरान मेल को अंग्रेज जों ने अपने कबजे में ल है उसकी आखें नोचली पर डिनर में उसको गलो भी खा गयो तब से हर दिन मौत होने लगी इसे लौक लगा दिया गया और सब इसे एक भयानक भूतिया मेहड के नाम से जानने लगे इतने दूर क्यों खड़े हो मारे पास और पदर हो मारे पास पर कई बरसों बाद कुछ पॉलिटिशिंस की मतद से चलपति राओ ने इस मेल को और बोड़े दाम में खरीद लिया ग्रश हंती के लिए उसने कुछ पंडितों को भुला कर यहां परिया करवाया उसके बाद उस पंडित क्या हुआ उसका फिर उसका जो हुआ वह भयाणक था यहार बार पॉच देना जरूरी है क्या पंडित को मुँ लट्टू की तरह घूम गियो और राओ चिलायो लेकिन बात वहीं खत्म नहीं हुई भाया पेड़ की शाकों ने अजगर की तरह उसकी लुगाई को लपेड लिया फिर जने भी की तरह घुमा घुमा कर उसको बहार पेड दिया वो नजारों देखके प्रापटी डीलर हूँ इतने दूर क्यों खड़े हो महरे पास आओ उसके बाद क्या तुम जलपती राव से मिलने गए और कठे जाओंगा यह इतनी देर बाद धंदा बताया उसके बाद डील फाइल करने से पहले उसने एक रात रुगने को का दसलाक अडवांज भी दिय जब मैं आयो तब तीन दरवज्जे खुले थे राजा की तरा इंट्री मारी जब रिटर्ण होने लगा तो दरवज्जे अपने आप बंद हो गए मारी हालत तेखो क्या तेर दिन से सुसू नहीं कियो क्यों सब बंद है सब को जाम है थारे को देखकर सुकून मिला थारे को कीम से अऔर नहीं भार तेरी मारा मुख या देख रहा हो जल्दी खरो भगाऊ उसे जल्दी भगाऊ बीवी के पास जाना है बस ध्यान रखियो घुँ अ सारे भूतों की उमर 700 सालों से बेज जादा है तगरा मुकाबला करियो यो क्सारे भूतों बहत मतले उन्साइंअ स कम से कम तेरा यह कोई गेम चल रहा है क्या पबलिक उसे संत मानती है एसी पूसे फ्रॉड कहता है और तू उसे भूत बता रहा है मेरे पांचो करोड तू गुज गए एक भूत से कैसे पैसे लूंगा क्या हुआ क्या हुआ क्या है कि एक केस तुम हम पर छोड़ दो यह लोग भूत को देखके डरे हुए हैं हमारे पार्टी के सीक्रेट पेपर उसके पास हैं दो दिन में कमिटे मीट टेंसन काहे को लेता है पनारस के खाटों पर बैटके सारे स्लोग यात किया हूं सब चकाचक हो जाएगा अब उन बैक्स क साथ ही मुलाकात होगी अरे तुम्हारी मेहनत का पैसा ऐसे थोड़े ले खोने दोंगा वो तो पहले ही खोव चुके हैं जाओ नुक्सान पुरा करो कि तुम आगे जाओ में पीच्छे अब यह लाइन दोड़ना लाओ नहीं है कोई नहीं है कोई नहीं है कोई नहीं कोई हाह है कि अ कि अ कि अ अ पपा मम्मे मेरे पास मता ना सारे पूत बहुत पर पिचड़ी गयों रहे पूत नहीं चड़े हैं वोब लोग चड़े हैं, डर के मारे हील नहीं पा रहे हैं, बेटा सबके सब तरबोगो आप, मुझे के कुरला स्टेशन का खुली समझाए, अटाओ डरो मत, अगर चिल लाएंगे न, तो अपनी आवाज से डर जाएंगे औरे आप तो अपनी आवाज से डर लगने लगाएंगे, मैं लाइट चलाता हूँ जल्दी जलाओ, जल्दी जलाओ, रोस्टी करो आको पुझा, उपमर पानी डाल, फायर ब्रिगेट को बुला, अंधेरा कायम रख, जब तो कंधेरा है हम भी जिन्दा है, हुँ मेरे बैंग्स, मेरा पैसा हुआ अरे ये सरों पूसन में हवा काने जारे में ये कहा होगे हम अरे ये ये सरों में साथ कर अच वोगे ये सिर्देट अरल कर दोगे सिर्देट ये सिर्देट प्रहूब भाया इसका इंट्रो तो दे यही तो है भाया भूतों का सरदार सर तो गायब है फिर कैसा सरदार क्यों बलवाया बिना इन्विटेशन हमें क्यों बलवाया किनी खास कारणों से हम इस प्रित्वी लोग को छोड़ कर जाने में असक्षम है हमें इस बंधन से छुटकारा दिलाना तुपारा काम है इसने जो कहा वो बेजे में गयो भायो अधूरी इच्छा पूरी नहीं की तो महल में ही आत्माई भटकती रही इडिकी आत्माउ को टेक आफ कराने के लिए इसने थारे कोई चुणा है अच्छा थारी तो भूत ने लोट्री निकाल दी भाया भूत जी इस काम के लिए आपने पुझे ही क्यों चुणा हाँ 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 हमारी सेक्सेस का में राज ये है कि मेरी फैमिली के सभी इस अदस्यों का जन्म रोहनी नक्षक्त्र में हुआ है ग्लाडियटर भी इसी नक्षक्त्र का था सॉरी ट्रांस्फार्मर्स की फैमिली में यही कॉंबनेशन था इतिहास गवा रहा है कि ये सब बड़े तांत्रिकों की खूबी रही है और मैं गर्व से कह सकता हूँ कि इस युग में हमारी ऐसी अकेली फैमिली है मैं आपको बता दू हजार आत्माओं का मैं ओनलाइन कॉन्फरेंस रखूँगा उनके साथ एग्रीमेंट करके उन्हें स्वर्क का वीजा दिलवाऊंगा ये एक वर्ल्ल रिकॉर्ड होगा आप में पोस्टर और न्यूस पेपर्स में अड़िसमेंट्स देखे ही होंगे औ मैं जब यहां आयो तब सभी भूद करने को और से इसी इस्तिहार को पड़ रहे थे मुझे अंदर आते देखियो तो सारे दर्वचे इखिड क्या सब बंद कर दिये अब सब थारे पर है हम सब को बचा ले इस से छोटे साइच का एड्ड नहीं छपा सकता था ये आत्माओ मैं पड़ना लिखना भी जानती है मोटा भाई ये भूत मोटा भाई सच तो यह है कि हमें तंत्र विद्या का टी भी नहीं आता हम सब साधारन मनुष्या हैं आपके किसे काम के नहीं मेरी माँ यह हैं चाहो तो उस ही से पूछ लो उसके सर के कसम अगर जुट बोलो तो फिर से अपना सर काट ले ना इस पापी पेड के लिए तंत्र के नापे थोड़ी हाग की सफाई कर लेते हमें एक्षमा कर दे खुजट बुढ़े ही लोगों को उनके मरे हुए रिष्टेदारों की आत्मां से बात करवानी के नाम पर तंत्रिक होनी का डॉंग करते हो दिकार है ना बेड आइडिया कासू सोच बोलना भारी पड़ेगा हूं इन से कस्टमर की तरह डील करना अच्छा तो इन्हें मोक्ष चाहिए ना तो करते हैं कुछ बचाले भाया भेज देंगे आपको पांच मिनट का काम है कोई ने कोई रास्ता निकल आएगा मैं करता हूं कुछ बपो यह काम आप करोगे या मैं करो चोटा सा काम है तू भी कर लो ठीक है मैं रास्ता निकलता हूं भाई एक आइडिया आया है पर मना मत करना मैं घर जाता हूं चिल्ड तुलसी पानी में नहा के खुद को शुद करके खाली पेट से काली देवी के नाम की मैं माला जपूँगा और चिला चिला के मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आपको दूसरी दुनिया का परेमिट मिल जाए आपको नहीं मिला तो मैं ओनलाइन दिलवा दूँगा अरे बाइक किसी और को भी चेव तो मुझे बता देना अगर आप गेट खोल देंगे तो मैं ओला से जाओंगा मम्मे पापा अधी दर्वासा खोल रहे हैं आप सब रेडी हो कैसे यकीन कर लूँ कि तुम सच बोल रहे हो अगर मैं वापस नहीं आये तुम मम्मी को गिरवी रख लेना मुझे पर भरोसा कीजिए बरोसा नाम की शब्द से ही बरोसा उठ चुका है मेरा जो करना है तीन दिनों के बाद आने वाली नवकाली पुर्णिमा की रात को इसी चारतिवारी में रह कर करना होगा मेरा वादा है कि इस क्रिया के बीच किसी तरह का विक्न नहीं आने दूगा और जब सर्क के द्वार खुल जाएंगे तो इस महल की दरवाजी भी खुल जाएंगे सी यू सून तुम्हें यहां लाने का कारण मैं समझा चुका हूँ ऐसी कोई वजह पैदा मत करना कि मुझे तुम्हारा अवद करना पड़े लेट आम कावेंग अच्छा तो यह है भूतों का सरदार हाँ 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 अब उन बैक्स के साथ ही मुलाकात होगी पड़ बोला कहीं का हाँ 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 बिना कारण इस संसार में कुछ नहीं होता काश मोरा उस कारण की खोज करो हाँ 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 प्रूम् तुम्या क्या कर रहु और तुम अंदर कैसे आई मैं कैसे आई हूँ वो इंपोर्टन नहीं है तुम यहां कैसे पहुंची वो बात शॉकिंग है जलपती राओ याद है जिसने यहां का अड्रेस दिया था जानते भी हो वो कौन है नवसकार देवी मैं गुंटूर जलपती राओ जानती हूँ आप वही है ना जो काशमोरा स्वामी से हेल्प लेने आये थे कौन मैं अगर मैं काशमोरा को जानता तो आपसे मिलने यहां क्यों आता भला मैंने तुम दोनों का वीडियो रिकॉर्ड किया था वीडियो में सिर्फ तुम दोनों दिखाए दे रहे थे और जिस चकाँ वो खड़ा था वहां कुछ अजीब सा था वो एक आत्मा थी एक असली आत्मा तुमसे मिलने आई थी अब तो भूत भी तुमसे हेल्प मांगने आ रहे हैं तू तो गया क्या बात है सर एक दुमा यह बता दर्वाजा बंद है तू अंदर कैसे आई मैं जब आई तब खुले थे यह दर्वाजे खुले हैं चलो यहांस निकलते हैं ममी आपे दिखलो घर चलो जल्दी भागो रहे हैं एक सकंड रुको तुम सब दुम दबा के भाग क्यो रहो आते वक्त दर्वाजा खुला तो नहीं छूट गया कहीं भूत डर के भाग गए तो वही बस चेक करने जा रहा था जल्दी करो भाईया आत्मा जा गई तो चलो आजा इन बैक्ज में क्या है पूजा का सामान है क्या हां पूजा का सामान है सर वैसे पूजा में कौन सा सामान लगता है सवाल पूछने के लिए पूरी उमर पड़ी है आप इतने दिन यहाँ रहना है तो कुछ राशन पानी तो चाहिए ना वो ही लेने जा रहे थे काश्मोरा मुझे तुमारी सरूरत है इसलिए मैंने तुम्हें माफ किया लेकिन हर बार ऐसा नहीं होगा रण भूमी पर जन्मलिया अस्तर शस्तर के बीच बड़ा रक्त से होली खेली और लाशों पर चल कर सफलता पाई कि एक और गलती की तो तुम्हारी आखरी गलती होगी स्वाज गाती स्वाजगे अची पागले क्या यहां पर चुडले की कमी है जो तुछला रही है मैं गुंटूर जलपती राव हूँ जलपती राव की फोटो है पींटिंग के नीचे देखो इसमें तो जन्म और मृत्यू की तारीख लिखी हुई और क्या है अरे भूल गई तू तू नहीं तो बताया था कि वह एक आत्मा है उसकी डेत हो जुकी और क्या है उसको मरे 75 साल हो गए है उसकी आत्मा तुम्हारे पास आई समझ में आता है लेकिन मेरे घर पर क्यों आई यह तो लोचा है भावा पमे बचाओ पपा बचाओ मरी गयो रहे नहीं को दख्का क्यों ते रहे हो देख उदर देख जलपती राव को मरे 75 साल हो चुके कोई कुछ भी लेखेगा तुम्हार लोगे थारा दोस था गया वो नदी बर साथ में कपड़े चुराते थे खाता पीता से अटमार ने तीन बार खुद अपनी आखों से देख्या है कि बिना कारण संसार में कुछ नहीं होता काश मोरा कारण की खोज करो पानी अगेला ही पिएगा प्यास बुझ गई तेरी बुझ गई भाया वेसे तुम कॉड़ों तु जक्का पूरा पानी पी गया हां पी लिया भाया क्यूं धार को भी प्यास लगी थी क्या यह वो जल है जिसे सालों पहले हमारे राजा ने पीकर छोड़ दिया था आज तक हमने भी इसे पीने की हिम्मत नहीं की अरे पानी भी कोई हाजारों बर्सों तक रखने की चीज़ है फेक देते इदर उदर पौदे उख जाते पता नहीं है क्या थेरवे पानी में गैंगू के मच्छर पलते भूत राजों को बताना होगा स्वच्छ भूतिया भ्यान करो जहां पर भूत वहीं भूता ले भूता वास योजना लुग! आया अध अध पह माँ अङ है । लुग! कप प्राट जगाजेद है कि अप्राट कि अप्राट बिडता मुक能? आटी आटी बिंदी जयोग आटी विक्रांतका का महांत सामराज इस वैभवशाली सामराज के शासक है महराज विजय नारायन मरुत्पती इनकी विशाल सेना में तेरा सेनापती है जिन में से एक सेनापती ऐसा भी है जो अकेले बारा प्रमुखों के बराबर है युद्ध की हर नीती का ग्याता, शत्रों की हर चाल का तोड़ जानने वाला, जो अकेला ही उनका सर्वनाश करने में सक्षम है, वीरों का वी, सेनापती, राज, नायक। वाल जाक। आए ही को गरन से धerson आई की बमेश टे लजए उन्मोर में क्रयों तुम झाय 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 और लो वाल सो के सल में बандम अजसे सार विग भार소 यsk वर कि पारいे पतते होका लो था लो में यो रचेते हो्ब हो ब 57 अजडर लो गौ जट решें कर वप गुडừa कर दूप गल का जुढ रहु़िक तप्सें ho它的 चान कीा हुऑि मेर्ट करे भफ पुरहई को तो ुaking कल द ही का है झाल काल यह यह अँ़ कर दो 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 कर झाल झाल डिन लाप जिन आडे izen आय वार खुह बसुदू खुभ गुफ वी ? वी Feder राजनाय शाबाश राजनाय शाबाश तुम्हारी वीरता के समक्ष विरोधी एक शन भी खड़ा नहीं रह पाता जहां तक दृष्टी जाती है वो हमारा राज्य है कहो क्या चाहिए राजनाय जो पाना चाहता है उसे उसने अभी तक देखा तक नहीं एक कली के हाथ में तलवार आदमी में अगर ताकत होती है तो कमजोरियां भी होती है राजनाय की कमजोरी थी औरत सिर्फ उतना ही नहीं यहां तक की औरतों की भी कमजोरी है राजनायक विजय प्राप्त करने के बाद भी राजनायक व्यकुल था सेना बदीजी की जाय हो हारे वे राजा के पास 27 राणिया है और उसके अनावात इस प्रे में काई भी है एक एक करके भीजता हूं हुजूर सुनो हुजूर आगाश में सभी नक्षत्र एक साथ टिम्टिमाएं तो ही सुन्दर लगते हैं सब को एक साथ बेजो जी हुजूर रुको हुजूर क्या तुमने इन कमसिन को भी किना ये ये महल की दासिया है हुजूर वाग में हर तरह के फूल खेलते हैं बेवकूफ इन्हें भी मेरे शेंकश में भीजते हैं हुजूर हुजूर वो एक मूर्थी है मूर्थी तो क्या हुआ एक अरत की मूर्थी है महाराज राजनायक की कमजोरी चानते हुए भी शांत रहें क्योंकि बिना राजनायक के वो युद्ध नहीं जीत सकते थे अर्णायक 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 इन्हें झाल प्रीम शायख हुआ महाराज राजकुमारी का अपरण हो गया और राजनायक भी नगर में नहीं है कहीं राजनायक नहीं तो यह अपरण नहीं किया राजकुमारी को वापस लाने वाले को भार में आधा राज्य दिया जाएगा और राजकुमारी का विभाव से किया जाएगा हर जगे यह ऐलान कर दो किया जाएगा हर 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 जाएग या या ओर या या यहुआ दिर कि झाट झाटो안 है हुए अजए अजया दिरहा डिए भर उनाया यह्लिए आप अजए भर ंए निए ऺड़ण वरल वर उी क्णियों एकर बाद ТемचES मत युद में टुद का थिर डान कर दो हम पर दो कर दो, जो ऑग जि सकता वा हमा हमाई वा जिस्ट Channel माल भूश झाल, हुआ है, ईहा पोल कि फगल मोज स compassionate स所以呢 तुम मुझे जानते हो युगों युगों में ऐसा शूरवीर पैदा होता है जो अकेले ही पूरी सेना को पराज़त कर सकता है आपके समराज्य के नाग्रेक आपकी प्रशंसा करते ठकते नहीं आज उस पराक्रम को देख भी लिया अपनी चाटू कारता की नीधी मुझ पर मत चलाओ मेरे रहते इस राज्य से कोई राज कुमारी तो क्या एक चिडिया के बच्चे को भी ले जाने का प्रयास करने वाला जीवित नहीं रहता ये जानते हुए भी तुमने ये हरकत की अर्चू राज नहीं सुनो अब ये मत कहना की तुम्हारा अपहरण हुआ है यही कहने वाली थी ने तुम अगर ऐसा होता तो ये तुम्हारे आगे बैठी होती और तुम इसे पकड़ती पर ये कन्या तो बड़े आनंद के साथ तुम से चिपक के बैठी है तुमने इसका नहीं इसने तुम्हारे दिल का परण किया है हम दोनों ने एक ही गुरू से तलवार चलाना सीखा है शरीर की बजा है तुमने दिल पर घाव किया ये हमारे शत्रू राज्य के राजकुमार है तुम्हारे पिता से तुम्हारी बहस हुई और इस अपरण की योजना ने जन्म ले लिया राजनायक ये मुझसे बहुत प्रेम करती इनके बिना मैं जीवित नहीं रह सकता अच्छा गृपिया हमें जाने दे अगर केवल राजा की पुत्री को बचाने की बात होती तो मैं तुम्हें जाने देता किन्तु मेरे आने का कारण अपनी पत्नी को बचाना है मेरी प्रिया र्त्तु राजनायक हम चलो ना रास बीला करते है न इस पर मेरा हाग है नहीं है हुआ ठीक हम लड़ेंगे पहला वार तुम करोगे मेरे मरने पर तुम इसले जाना आ आजा नहीं अर्जुन इसे रोक कर तुम एक तरीके से मेरी ही प्रशंसा कर रही हो इतना प्रेम करती हो मुस्स चलो इसके लिए मैं तुम्हें थोड़ी उदारता दिखाता हूँ मैं बिना शस्त्र के लड़ूँगा और बिना ढाल के आजा मुझे मारने के पश्चात रतना तेरी हो जाएगी आजा ऐसा सुनेरा अफसर दोबारा नहीं मिले है मेरे धैर की सीमा बहुत अलब है आजा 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 राज्य विशेक और विवाहा की तयारियां प्रारंब कर दी जाएं और होने वाली नए वधो जाकर थोड़ा विश्राम कर सकती है तू तू कर सकती है पैर लड़ खड़ा रहे है राजनायब यह चल कपड मैंने तुम से ही सीखा है अपने परिवार का वध करने वाले से विवाह करने का निरने मैंने ऐसे ही नहीं लिया मैं घायल शेरनी हूँ जो खात लगाए बैठी थी इसी अफसर के लिए सही समय पर वार करना ही सटीक युद्धनीती है तुम्हारे समक्ष सुंदरता का जाल बिछाया ताकि तुम अपनी चेतना खो सको मेरे सुंदर्य ने तुम्हारी कामुक्ता को जगा दिया मैंने जीवन भर अपने केशों को केवल गुलाब के जल से थोया और सुकंधित किया लेकिन आज मैंने विश से सुकंधित किया कामुक्ता में अंधे होकर कुछ नहीं देख पाए राजनायक सिर्फ इस जन्म में नहीं हर जन्म में तुम्हारी मृत्यू कारण मैं बनूंगी छुम्हारी बन्म में विरbyण sol औरिया अङ्यू आह उन्म और वदुम्हारी यहे, वाथ हुए नहां जह जह ना देव लोग मिले, ना यम लोग, बिना शान्ती मिले, तुम्हारी आत्मा भटकती रहेगी, हमारी कुल देवी, मा देवी के नाम से, तुम्हें ये श्राब देती हूँ वो जीवन भर एक क्रूर राक्षस बना रहा, रत्नमाहा देवी के अभी शाब से, वो दुनिया का सबसे भयानक हैवान बन चुका है, एक सामराज खंटित होने लगा, रत्नमाहा देवी के महल में, राजनायक और बारा जिन्दा जला दिये गे, सेना पतियों की आत्माओं ने बैठक लगाना शुरू कर दिया, और लोगों ने वो राज्य छोड़ दिया। विश्वास पात्र राजभक्त महल में पुनह प्रवेश पाने के लिए, पंडितों की मदद से पाठ पुजा करवाने लगे। राजनायक से हुआ पाप, हजारों ब्राह्मनों की हत्या से भी बड़ा पाप है। जब तक उसे इस श्राब से मुक्ती नहीं मिलेगी, इस महल में परलो की गतिविद्या नहीं रोकी जा सकती, लेकिन ये आसान नहीं है। एक ऐसा परिवार जिसके सभी सदस्यों ने रोहिनी नक्षत्र में जन लिया हो, उनकी बली चड़ानी होगी। उसी स्तिदी में राजनाय की आत्मा को इस श्राब से हमेशा के लिए मुक्ती मिल पाएगी। मेरी फैमली के सभी सदस्यों का जन रोहिनी नक्षत्र में हुआ है। ये रस्मा अगर होगी, तो कवारी कन्या दवारा होगी, जो अपने वंच की अकेली कन्या हो। उसकी आत्मा तुम्हारे पास आई, समझ में आता है। लेकिन मेरे घर पर क्यों आई। यज्यपूर्ण हो जाने के बाद भी एक विचित्र समस्या है। राजनाय को श्राब से छुटकारा मिलेगा। किन्तु परंतु उसकी आत्मा की दुष्ट प्रवर्ती पर विश्वास नहीं किया जा सकता। कोई नहीं जानता कि वो अंत में क्या करेगा। उसका कोई उपाए। राजधानी कहीं और बसाओ, वहीं से शासन चलाओ। राजनाय को और उसके बारा और सहयोगी नवकाली का पूर्णिमा की प्रतीक्षा करने लगे। जो करना है तीन दिनों के बाद आने वाली नवकाली पूर्णिमा की रात को इसी जानतिवारी में रह कर करना होगा। क्या है यह क्या है यामनी वह तुम्हारी कोई बड़ी बहन है क्या मेरी बहन नहीं तो बहन नहीं है मेरा मतलब है यह चाशन सस्ठर है के वह सोगी पूरे परीवार में में यह सिंगल्पीस हूं क्यों क्यों क्या अपने सवंच में मैं का के ली लडगी हूं ऊसमें में गल्ती है एक बहन नहीं मांग सकती थी मुझे मारने के लिए पैदा हुई ये किलर पूरी फैमिली को बली चड़ाने वाली हो लगता है विसी पर भूद सवार हो क्या मैं क्या बख रहा है वो दुनिया का सबसे बड़ा विलन है दूसरे लोक में जाने के लिए नहीं बुला है वो हमें यमलोक पहुचाना चाता है अपने श्राप से मुक्ती पाने के लिए रोहिनी नक्षत्र में पैदा हुए परिवार के सभी लोगों की बली चड़ानी होगी यामिनी खुद अपनी मर्जी से नहीं आई उसे यहां लाया गया है वो ही हमारी बली लेने वाली है रहा कैसी बहकी बाते कर रहा है उस भूत ने हम से जूट बोला था सच भी बोलता तो हम क्या बिगाड ले थे उसका अरे हाट पेसन शे मजाक कर रहा है मजाक नहीं पापा वो हमें बजानी की कोशिश में लगा हुआ है यानि उसे हम सब जिन्दा चाहिए उदर कोई साधारन आत्मा नहीं है धड़ लेट में जाता है तो मुंडी राइट में जाती अंदर गुशने वाले की बहुत धुलाई करती है लेकिन काश्मोरा को एंट्री दे दिया लापड़ा बहुत बड़ा होने वाल है नवकालिका पूर्णिमा का स्वागत है रत्ना बादेवी नवकालिका पूर्णिमा की राथ हमारे ये दिन का उजाला लेकि आएगी जब रोनी नक्षत्र में जन्मे परिवार की बली चड़ाए जाएगी राज नायक फिर से संदा हो जाएगा अरे का जा रहा है सरकाराज उस भूत महल को बम से उड़ाने वाली है गाउं के लोग भूत देखने जा रहे है रेडी ये जो पीछे महल दिखाई दे रहा है ये 700 साल पुराना है और यहां रहने वाले लोगों का मानना है कि इस महल के आसपास रात में आत्माई भटकती है आज इस महल को डाइनामाइट से गिराया जा रहा है उड़ाने से पहले इबार फिर सोच लो किसी तांत्रिक वंत्रिक को बलाना है तो मैं नहीं रुकूंगा दुनिया भर के पंडित दुनिया भर के टांत्रिक नजाने मैंने क्या-क्या ट्राइ किया है वो भूत बन गए लेकिन ये भूत नहीं भागे महल उड़ा के मैं जबीन देश दूँगा तिरा दिमाग से डग गया गया पॉन्ट सु करोड रुपए पॉटी के सीक्रेट पेपर्स ये सब कुछ उसकी फैमिली के पास है अगर वो मर गया तो साहिब इतनी सारे पब्लिक है प्रेस मीडिया भी मौजूद है आपकी रेप्यूटेशन दाओं पे लगी है वोस्प आट डाइनामाइट से कम नहीं है मेरे बात में भरो सकरो साहिब ये बॉम भी मुसका कुछ नहीं विगड सकता है सुबह सुबह बलास्ट शुरू होगा जाके सपोर्ट चैनल्स में डाइनमाइट और बढ़ा दो ये फ्रन्ट पिलर्ज वाली लाइन में चेक करो अं रिम्षीम क्लेम मजाः अं रिम्षीम क्लेम मजाः अं रिम्षीम क्लेम मजाः अं ं रिम्षीम क्लेम मजाः oh कि राजनायाद तुम्हें श्राप दिया था कि जब भी तुम इस दुनिया में जनम लोगे तुम्हारा वद्ध मैं ही करोंगे याद है ना हर्जन को तुमने सिर्फ इसलिए मारा क्योंकि वो मुझसे सच्चा प्यार करता था मेरे पिता इसलिए मरे कि उन्होंने तुम पर विश्वास किया मेरा भाई कहीं राजा ना बन जाए इसलिए तुमने सभी भार दिया लेकर आप समया आगया है तुझसे बदला लेने का कोई भी मुझे इस यागी को करने से नहीं रोक सकता चाहे वो तुम हो या फिर बगवान मैं रोकूंगा अरे यह राम लीला का मैदार नहीं है जब तक मैं इसका नाश नहीं कर देती इस शरीफ पर मेरा ही वश रहेगा रतना अपना हर काम अपने बाएं हाथ से करती थी लेकिन तुमने तो तलवार ताएं हाथ में उठा रखी है इतनी जारी पपलिक में रतना कोई लेफ्टी होना था यह पर फूर मुंस तो एक दिम राइट थी लेकिन हेंड का मामला थोड़ा रोंग हो गया तुम्हारे अभिने ने तो मुझे भी चक्मा दे दिया था लेकिन ही घलती ने तुम्हारे बोल खोल दी काशू हु हु झार फबोल ये तो प्रफके ऱ्टी जांग सुसम्हारे घलती काशू मुझे प्राइज़ल मुझे presents कासं krijgen, कासं vimos डशत पैर कासं, कासं प्यन्कोण कासं प्यंग कासं कासं पैर कर दो कर दो के नहँं каких कर दो कर दो कर दो लुझे हो कर दो नुझा भा भा तस मैं सुदान नमा, तस मैं सुदान नमा तस मैं सुदान नमा, तस मैं सुदान नमा तस मैं सुदान नमा, तस मैं सुदान नमा कर दिए वा दस्मै भादगा नमा दस्मै भादित भादगा नमा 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 भॽ रतना, माँ देवी काश मुरा, जाओ यहां से जाना दो कैसे जाओ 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 कर आँ रतना… इस प्रतीक्या को एक निया आर्थ देते है ini वामी, बाबा जाले, चलो, चलो में जेखर, याउपनी आए ये उख तर आव उख रह बगल बगगा बगगा जए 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 बगचे बगचे झाल आप लोगे रखो पर वही स्थान वही पुर्णिमा वही श्राप उतनी ही नफ्रत तुम भी यहीं मैं भी यहीं आप उच्छे युद्ध कर पुर्णिमा के समाथ होने से पहले ये तलवार तेरा वद कर देगी है लա लुटी पिरो प्या उतनी है याँ! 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 जब प्रूपरेism ... ... ... ... प्राइब करुए अभ्रापफ! अज़ूएब कर भाफ?! रचरें! पहाइ? अज़ुबू! यष्ण — वहा भ्राइब को भूप झाल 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 महल के गुप्द कक्ष में राज नायक की अस्तियां छुपा के रखी हैं. उन्हें ढूड़ने पर ही समस्या का हल मिलना संभव है. झाल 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 हुँ घथ अऑ घख रहाँ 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 हाँ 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 रह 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 झाल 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 झाहो। प्याह। हया। फहा ह। थाह रया। हम अाहिम पन्याञी पती हो बनला हो, भौरा प्रॉरा प्रूप कोई डायमेट नहीं फोड़ेगा पापा कि हऊ रत्ना महा देवी ने हम सब को राक्षस के बचा लिए क्या हम हूंने रत्ना महादेवी को राक्षस के बचा लिए यप्टर कrü, यामिनि तो बुट आखे खो लो आज रमें JEFF प्रभ्वान ने बचालिया क्या हुआ था काश्मोरा महराज ने अपना काम किया आत्माऊ को पर लोग पहुचा दिया तो अरे मैंने कुछ नहीं रेकौर्ड किया उनने फिर से बुला कर रीप्ले कर ले वो इश्वर के अवतार है जय जय कार करो जय का श्मोरा नमाहा दिया आसानी से प्राप्त कर ली डरेक भगवान का स्टेटस मिल गया रहा श्री काश्मुरा भगवान के दर्शन कर लो कर लो कि एक सके लुक जाए एक मिनट चुप हो जाए मैंने हैं कैमरा और रखा था जै काश्मुरा अभी सच का पता चलेगा काश्मुरा वाजे लगवान काश्मुरा या जाए एक, विए लगका पता चानका वेते हैं तुम्हें क्या लगता बैग इसके पास होगा होना हो जरूर वो बैग्स इसने महल में कई छुपा रखे होंगे भी बैग छोड़ो ना सार ये भी तो हो सकता है आत्मा उन्हें अपने साथ लेकर उड़ गई हो और अगर इनके पास है तो तक शेना समझ के भूल जाओ जैसा सब ने देखा किस तरह श्री काश्मोरा महराज ने अकेले ही महल को उन सभी आत्माओं से छुटकारा दिलवा दिया और ये हमारा भाग्य है कि हमारी मदद करने के लिए काश्मोरा जैसे संद मौजूद है मेना बैग इसमें मोम आया थी वो उमने पैक दी और अंदर भगवान काश्मोरा का पोतु रद दिया और पैसे अरे जब साक्साद भगवान मिल गए तो उन तूच काग्यों का क्या महत्वा्य बोलो महान काश्मोरा भगवान की जैए डॉकुमेंस तरहे ना इसमें डॉकुमेंस आत्मा हे ले गई क्या बुल रहे हो कास्मोरा भगवान की जै कास्मोरा भगवान की जै है मेरे पैसे मेरे पैसे ज्वामी क्या बॉकुमेंस आत्माइएपर बभवान कास्मोरा भवान की जै झाल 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 झाल